चैनल में स्वागत है आपका। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Homeostasis क्या होता है। तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन को देख लेते हैं। Homeostasis is defined as a self regulating process by which a living organism can maintain internal stability while adjusting to changing external condition. Means homeostasis क्या होता है? ये एक सेल्फ रेगुलेटिंग प्रोसेस होता है। सेल्फ रेगुलेटिंग का मतलब होता है कि ये खुद ब खुद होता है, हमारा इस पर कोई भी जोर नहीं होता है। इसमें क्या होता है, जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे कि जानवर और मनुष्य, तो उनकी जो बॉडी होती है वो क्या करती है, एक्सटर्नल कंडीशंस के अकॉर्डिंग अपनी इंटरनल स्टेबिलिटी को मेंटेन कर लेती है। मीन्स जैसे कि बाहर का जो इन्वायरमेंट होता है उसी के अकॉर्डिंग जो मनुष्य और जानवर की बॉडी होती है वो अपने आप को मेंटेन कर लेती है, उसके बैलेंस कर लेती है। जैसे कि कोई भी मनुष्य रनिंग करता है, कोई भी एक्सरसाइज करता है तो उसको पसीना आता है। वो पसीना इसलिए आता है ताकि जो बाहर का टेम्परेचर है और जो उस मनुष्य का जो एक्सरसाइज कर रहा है उसका जो इंटरनल टेम्परेचर है वो मेंटेन हो सके, तभी उसको वहाँ पे पसीना आता है। Homeostasis is not static and unvarying. Means जो Homeostasis होता है ना तो वो स्टेटिक होता है, मीन्स एक जगह ना रुकने वाला होता है और ना ही वह बार बार चेंज होता है। It is a dynamic process that can change internal conditions as required to survive external challenges. Means जो Homeostasis होता है वो एक डायनेमिक प्रोसेस होता है जिसमें क्या होता है कि कोई भी मनुष्य की जो बॉडी होती है वो बाहर के जो चैलेंजेस होते हैं, यानी एनवायरनमेंट में जो चैलेंजेस होते हैं जैसे कि डस्ट, टेम्परेचर, ये सारी चीज़ें उसके अकॉर्डिंग अपने आप की यानी कि जो बॉडी है वो अपने आप को मेंटेन कर सके, जीवित रहने के लिए बाहर के चैलेंजेस को एक्सेप्ट कर सके। तो ये सारा कुछ आता है हमारा Homeostasis में। इसमें किसी भी पर्सन की बॉडी होती है वो अपने आप को चेंज कर लेती है अपने एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग।